कोटा ज़िले में रेलवे स्टेशन से एक मासूम बालक के अपरण का मामला सामने आया बतादे का बालक के अपरण के बाद मंगलवार सुबा बालक के परविजनों ने जियार्पी थाने के बाहर डेरा डाल दिया वहीं जियार्पी और आर्पी-ैफ की टीमें बच्चों को तलाशने के कावे में जुटी हुई है दरसल ये घटना बीते रविवार की है जब खेडा रसूलपुर निवासी ओम प्रकाश अपने परिवार के साथ फिरोजबाद जा रहा था और उसी दौरार चार वर्षे मासूम बालक का पहरण हो गया जिसके रिपोर्ट भी दर्च करवाई गई लेकिन अभी तक उसका कोई पता नहीं चला है वहीं जी आर्पी पुलेस सीसी टीवी फुटिज के अधार पर आरोपी की तलाश कर रही है कोटा से तेजपाल बग्गा की रिपोर्ट पांस तारीकों साम को कोई पिता अपने चार साल के बच्चे को लेकर जाना वड़ा था जो टीट काउंटर वो गयार बच्चे को कहीं प्लेटफर्म नंबर एक पे छोड़ के गया था वापसी माय तो मिला नहीं इसके बारे में प्रगर पंजीवत किया गया है और चार साल प्रगर उच्चे के वापस लाने के लिए उच्चे देगर वामिनसार बहुत साइटी में गटित कर दीगी है और प्रयात मातर हम जाता लागा कि फलाज जारी है कुछ पुटेज मिलें उसका अधर पर अनुसाना चल रहा है शिगरी इस कटना का फलासा किया जाएगा